कहिए कैसे हैं आप? देखिए, मौसम कोई भी हो, बरसात हो, गर्मी हो, सर्दी हो, एहतियात तो हमें हर मौसम में रखनी चाहिए। अब जहाँ तक बात है सर्दी के मौसम की, सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है, तो इस मौसम में भी हम जाने अनजाने कुछ गलतियाँ कर जाते हैं जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। अब वो गलतियाँ क्या हैं, इसी बारे में मैं आज आपको बता रही हूँ नौ गलतियाँ। अगर इनका ध्यान रखेंगे हम तो हम सर्दियों को भी अच्छे से इंजॉय कर पाएंगे। तो क्या है, सबसे पहली मिस्टेक क्या है कि जब हम अलमारी से या ट्रंक से या अटैचियों से गर्म कपड़े निकालते हैं या रजाइयाँ निकालते हैं निकालते हैं ना जब छः या सात महीने बाद जो अंदर रखी हुई थी अब हम निकाल रहे हैं, तो उनको निकालने के तुरंत बाद हम उसको यूज़ करना शुरू कर देते हैं। जबकि करना क्या चाहिए, एक बार उनको एक दो दिन के लिए धूप देनी चाहिए। क्या होता है कि जैसे इतने टाइम से रखी हुई हैं स्वेटर, शॉल, रजाइयाँ, कंबल, तो एकदम से हम यूज़ कर लेते हैं तो उसमें जर्म्स भी होते हैं, उसमें डस्ट भी होती है, अलग-अलग उसमें जैसे रखे हुए थोड़ा सा मॉइस्चर भी आ जाता है, नमी भी आ जाती है। कई बार क्या होता है, जल्दबाजी के चक्कर में हमने रख दिए स्वेटर, बिना धोए रख दिए, गंदा वाला स्वेटर रख दिया, तो वो उसमें जर्म्स भी आ जाते हैं, मतलब डस्ट भी आ गई, डर्ट भी आ गई, जर्म्स भी आ गए, और एकदम से हमने उनको यूज़ कर लिया, शॉल लपेट ली, कंबल ले लिया, तो वो नुकसान करेगा ना। कई बार एलर्जी भी हो जाती है, कई बार सांस की प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो ज़रूरी क्या है कि एक दो दिन उनको धूप देनी चाहिए, उसके बाद इनको यूज़ करना चाहिए, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, मैं इस वीडियो में ना आज आपको बहुत छोटी-छोटी सी बातें बता रही हूँ जो कि जाने अनजाने हम गलतियाँ कर जाते हैं जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। अब जैसे कि मान लीजिए एसी है, है ना, अब बंद हो जाएगा पाँच छः महीने, अब वो नहीं चलेगा, तो रिमोट से उसके सेल निकाल लेने चाहिए। कई बार रिमोट में रखे रखे सेल से एसी का जो रिमोट है वो ही ख़राब हो जाता है, सेल ख़राब हो जाते हैं, रखे रखे गल गए, तो फिर हमें नया रिमोट लेना पड़ेगा, उसका क्या फ़ायदा है। ऐसे ही जैसे मान लीजिए हम कूलर यूज़ करते हैं, उसका पानी नहीं सुखाया, तो पानी को भी सुखा देना चाहिए। आपको पता है उसकी वजह से डेंगू या इतने मच्छर आ जाते हैं, फिर बीमारी फैलती है, क्या फ़ायदा है। बातें बहुत छोटी-छोटी सी हैं, बस हम अगर ध्यान दें तो बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब आती है हमारी दूसरी मिस्टेक, वो ये कि ना हम जैसे कमरे में बैठते हैं तो कमरा अच्छी तरह बंद कर लेते हैं, मतलब बिल्कुल भी हवा ना आए, एकदम टाइट हो जाए कमरा, बिल्कुल हवा ना आए, तो उससे क्या होता है कई बार सफोकेशन हो जाती है। भाई दिन में एक टाइम तो उस कमरे की अच्छे से सफाई होनी चाहिए। जैसे कर्टन्स लगे हुए हैं तो कर्टन्स हटा के झाड़ू पोछा जब पोछा कर रहे हैं, एकदम एकदम खुला हो, एकदम हवादार हो, ताकि क्रॉस वेंटिलेशन हो जाए। जो सफोकेशन है ना, एक अलग सी स्मेल आ जाती है बंद बंद कमरे में, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। फिर कई बार क्या होता है कि कमरे के साथ साथ हम खुद भी कमरे से बाहर नहीं निकलते, हम बैठे रहते हैं कमरे के अंदर भी, बाहर बहुत ठंड है तो निकलना चाहिए।
एक बार जैसे विटामिन डी लेने के लिए सन बाथ, सूरज में 15 से 20 मिनट ज़रूर बैठना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। देखिए नेचुरल सोर्स मिल रहा है हमें विटामिन का, विटामिन डी का, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि थोड़ी देर बैठना। हाँ, ज़्यादा देर बैठना कई बार नुकसानदेह हो जाता है, वो सनबर्न हो जाता है ना। बहुत लेडीज़ की, बहुत <laughs> लोगों की आदत होती है, स्पेशली मैं अगर लेडीज़ की बात करूँ, वो ना छोटा मोटा काम सारा ले आती है बाहर, पलंग बिछा लिया या चेयर बिछा ली, तो वहाँ पे दो दो तीन तीन घंटे सारे घर के छोटे मोटे काम कर लिए, किसी के तेल भी लगाना है, किसी की जुएँ भी निकालनी है, धनिया निकालना है, पुदीना निकालना है, मेथी निकालनी है, मतलब सब छोटे छोटे काम सारे बाहर ले आती हैं और वो करती रहती है, करती रहती है। फिर जैसे और सामने की पड़ोस ने भी आ गई, फिर गप्पे मार रही हैं। ज़्यादा देर बैठने से क्या नुकसान होता है कि जो स्किन होती है ना, जैसे सन बर्न हो जाता है, स्किन में थोड़ा सा जैसे ब्लैक ब्लैक आ जाता है, उससे क्या होता है फिर हम अच्छे नहीं लगते। अगर यही चीज़ हम 3-4 दिन लगातार बैठे रहेंगे, घंटों बैठे रहेंगे, कई बार क्या होता है कि ना कुर्सी धूप के साथ साथ सरकाते रहते हैं, थोड़ी सी खिसकी धूप उधर सरका ली उधर सरका ली, मतलब पूरा टाइम धूप में, ये नुकसान करता है। बैठना चाहिए, सन बाथ ज़रूर लेना चाहिए, पर थोड़ा कम। क्लियर हो रही है ना सारी बातें। अब आती है हमारी तीसरी मिस्टेक, वो क्या है कि जैसे हमें ना गर्म सर्द से बचना चाहिए, एकदम गर्म टेम्परेचर, एकदम ठंडा टेम्परेचर, इससे बचना चाहिए। क्या है, जैसे मान लीजिए गाड़ी में जा रहे हैं हम, गाड़ी में हमने हीटर को ऑन किया हुआ है, ठीक है, अब एकदम से कुछ काम आया, गाड़ी से बाहर निकले, बाहर बहुत ठंडी हवा चल रही है, एकदम से हो गया ना, एकदम से गर्म सर्द हो गया ना, ये बहुत नुकसान करता है। या घर में ही है, घर में जैसे हम मान लीजिए हम कहीं बाहर से आए, ऑफिस से आए और सीधा जैसे घर पे हीटर चल रहा है या एयर ब्लोअर चल रहा है, तो हम वहाँ बैठ के गरम गरम हवा ले रहे हैं, वो बड़ा अच्छा लग रहा है, एकदम से हो गया ना गर्म सर्द। थोड़ा सा बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होगा ना, फिर फिर ठीक रहेगा, नहीं तो फिर वही है गर्म सर्द हो जाएगा, फिर दूसरी प्रॉब्लम शुरू हो जाएंगी। इसलिए अच्छा, कई बार हम ये भी करते हैं कि जैसे चलो हीटर नहीं है, ब्लोअर नहीं है, अंगीठी को हम कमरे के अंदर रख लेते हैं, उसमें जैसे लकड़ी जला ली या कोयले रख लिए कि चलो बहुत अच्छी आँच आ रही है, बड़ी गर्मी आ रही है, सिकाई हो रही है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये चीज़ बहुत नुकसान करती है। इसमें से जो धुआं निकलता है ना, पॉइजनस गैस होती है, ये नुकसान करती हैं, मतलब एकदम से दिमाग पर असर करती हैं, बेहोशी सी छाने लग जाती है। आपने भी इन दिनों बहुत इंसिडेंट पढ़े होंगे जैसे सर्दियों के मौसम में ज़्यादातर होता है, जब कमरे के अंदर अंगीठी रख दी कि भी चलो अच्छा है कमरा गर्म रहेगा, खिड़कियाँ सा, सारी बंद, दरवाजे सारे बंद, तो उससे सफोकेशन हो जाती है, बेहोशी तक हो जाती है, मतलब एक्सट्रीम भी हो जाता है। इसलिए ये चीज़ तो नहीं करनी। आप जब सोने लगे, खासकर अगर मैं बूढ़े लोगों की बात करूँ ना, उनके साथ ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। तो जब सोने लगे इनको बाहर निकाल देना चाहिए। ये जो हम अंगीठी जला के रख रहे हैं, तसला जला के रख रहे हैं, जिसमें कोयला है, जिसमें हमारे लकड़ी रखी हुई है, उसको जला रहे हैं, इसको।
बहुत ज़रूरी है। छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं ये, पर कई बार लाइफ पे भी बनाती है ये बात, इसलिए अब आती है चौथी मिस्टेक, और वो ये कि जैसे ना कई बारी हमें लगता है कि सर्दियों में जैसे सबने ऑफिस जाना है या बच्चों ने स्कूल जाना है, लाइट की प्रॉब्लम हो जाती है, सुबह लाइट नहीं होती, कई बार ऐसा होता है। तो क्या करते हैं हम इस चक्कर में गैस गीज़र लगवा लेते हैं, भाई उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उसमें तो पानी आता ही रहेगा। अब प्रॉब्लम तब आती है जब हमारे बाथरूम में कोई क्रॉस वेंटिलेशन ना हो, क्योंकि जो इससे जो गैस निकलती है ना गैस गीज़र वाले से, और अगर वहाँ पे कोई क्रॉस वेंटिलेशन नहीं होगी, कोई कोई जाली नहीं बनी होगी, कोई खिड़की नहीं बनी होगी, तो उसमें हवा इकट्ठी होती जाएगी और वो सिर में चढ़ जाती है। बहुत पॉइजनस होती है, बहुत ज़हरीली होती है गैस। मैंने खुद देखे हैं अपने जो हमारे फैमिली के साथ तीन इंसिडेंट हुए हैं इस तरह के, जो हमारे नॉन सर्कल में थे। आईसीयू में रखना पड़ा था उनको, इतनी ज़्यादा उनकी मतलब प्रॉब्लम हो गई थी कि तीन दिन तक बेहोश हो गए, पता ही नहीं लगा, तब पता लगा, फिर दरवाज़ा खोला, फिर लेके गए हॉस्पिटल, भागे, लेके भी क्या गए, भागे। इसलिए अगर आपकी ये हवादार है, बाथरूम है, हवा आती जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर नहीं है तो आप एक काम ये भी कर सकते हैं कि पहले बाल्टी भर जाओ, उसके बाद ही, मतलब जिस समय नहा रहे हो उस समय यूज़ ना करें। या फिर अगर लग रहा है कि ये पॉसिबल नहीं है तो फिर गैस है ना, किचन में गैस है, दो मतलब बड़े बड़े पतीले गर्म कर लिए, नहा लिए। तो ज़रूरी है इस बात का भी ध्यान देना। अब आती है हमारी पांचवी मिस्टेक। आप में से बहुत लोग ये सोच रहे होंगे चलो ठीक है हम तो नहाते ही नहीं, सर्दियों में तो कौन नहाए, अरे बाप रे बड़ा मुश्किल है, हम तो नहाते ही नहीं, हम तो ठीक है बचे हुए हैं। तो ये तो और भी गलत है, आप नहाते ही नहीं हैं, मतलब तीन तीन चार चार दिन हो जाते हैं, पाँच पाँच दिन हो जाते हैं, या संडे के संडे नहाते हैं, ये तो और भी गलत बात है। कैसे सफाई रहेगी ऐसे में शरीर की? या फिर कई बार कुछ लोग जो नहाते हैं वो बहुत गर्म पानी से नहाते हैं, बहुत सारे पानी से नहाते हैं और बहुत गर्म पानी से नहाते हैं, वो भी ठीक नहीं है। उससे क्या होता है कि जैसे बहुत गर्म पानी से नहाए हम, ठीक है ना, तो वो जैसे बॉडी में रैशेज हो जाते हैं बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहाए, और फिर स्किन भी ड्राई हो जाती है, हमारे जो काफ़ी सेल्स हैं वो नष्ट हो जाते हैं, स्किन के जो सेल्स हैं ऊपर के, तो ये भी नुकसान करते हैं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ और भी बहुत बार देखने में आई है सर्दियों के मौसम में ही कि हाथ ही नहीं धोते। अभी कोरोना गया है ना, कितना ज़्यादा मतलब कितना बताते थे हाथ धो, हर पंद्रह मिनट बाद, हर आधे घंटे बाद हाथ धो, हाथ धो। इसमें क्या है कि हाथ धोने बहुत ज़रूरी हैं। हम बाहर से आ रहे हैं, मतलब हमें आलस आ जाता है, भाई धोने पड़ेंगे, ठंड लगेगी, क्या फ़ायदा, नहीं धोते। और जो भी कुछ चीज़ है, खाने की चीज़ है, कुछ और चीज़ है, सीधा चलो मुंह में गई, तो उससे क्या है कि जर्म्स भी हमारे अंदर जा रहे हैं, फिर वो नुकसान भी करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे?
तो अब हमें हाथ तो धोने ही धोने हैं, मतलब जब भी लगे कि हम बाहर से आए हैं या घर में बहुत देर हो गई हमने हाथ नहीं धोए, हर आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद आप हाथ ज़रूर धोइए। पर हाथ धोने के साथ साथ हाथों को पोंछना भी है, साफ करना है, मतलब एक ड्राई टॉवल रखना है। बहुत बार बहुत लोग क्या करते हैं कि जैसे नहाने गए, पोंछते नहीं है बॉडी को, अपने शरीर को ना पोंछते नहीं है, गीला ही छोड़ देते हैं। और जैसे हाथ धोए तो हाथ भी, उंगलियां भी नहीं पोंछेंगे, पाँव की उंगलियां नहीं पोंछेंगे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या होता है कि सर्दियों के मौसम में ना ये जो हमारी जो नेल्स हैं, इसके पास की जो स्किन है, ये जो स्किन है ये सूज जाती है और फिर बहुत तंग करती है, बहुत दर्द होता है। खासकर जो लेडीज़ किचन में काम करती हैं वो तो कर ही नहीं पाती, मतलब इतनी स्वेलिंग आ जाती है और इतना दर्द होता है, इतना दर्द होता है। इसलिए हाथ धोना ज़रूरी है और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है हाथों को गीले नहीं रखना, पोंछना है। बॉडी को अच्छी तरह जब नहा के आ रहे हैं तब अच्छी तरह पोंछना है। खासकर हाथ जैसे हम बहुत बार धोते हैं, इनको तो पोंछना ही पोंछना है, मान के चलिए। और सर्दियों में कितनी बार होता है जैसे त्वचा भी बिल्कुल, स्किन भी एकदम फटी फटी सी हो जाती है, क्रैक्स पड़ने शुरू हो जाते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि ऑयल या क्रीम, मतलब सीजनल क्रीम होती है जो भी हमें लगता है कि जिससे थोड़ी सी ऑयली रहेगी स्किन, ज़रूर लगानी चाहिए। नहीं तो जो घरेलू नुस्खे होते हैं जो हमें पता ही होता है, जैसे मलाई हो गई, नींबू हो गया, जो भी चीज़ें आपको सूट करती हैं वो आपकी स्किन के हिसाब से है। पर ज़रूरी क्या है कि ऑयल वगैरह बॉडी को बहुत ज़रूरी चाहिए होता है इस समय, ड्राई ना हो जाए हमारी स्किन, इसलिए ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ज़्यादा बड़ी बातें नहीं है, छोटी छोटी सी बातें हैं बस। अब आती है छठी मिस्टेक। छठी मिस्टेक, जैसे बात अभी पानी की हो रही है, है ना, आप मुझे ये बताइए कि कितना पानी पीते हैं आप सर्दी के मौसम में? बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, प्यास ही नहीं लगती, पानी पीने का मन ही नहीं करता, इसलिए पूरा पूरा दिन भी हो जाता है कई बार पानी पिए हुए। वैसे ना मैंने जो यूट्यूब की जो कम्युनिटी है ना, उसमें मैं कई बार कुछ पूछती होती हूँ, तो उसमें मैंने पूछा था, तो उसमें 60% लोगों ने ये बताया कि वो 3 से 4 ग्लास तक पानी पीते हैं, जो कि अच्छी बात है। सर्दियों में मन नहीं करता इसलिए पानी भी नहीं पिया जाता, हम सोचते हैं कि शरीर को ज़रूरत ही नहीं होगी, पर ज़रूरत तो हमेशा ही होती है, है ना। तो पानी तो पानी की इंटेक 6 से 8 ग्लास तक तो पानी आप मान के चलिए पीना ही चाहिए। कई बार पानी की कमी से डिहाइड्रेशन तक भी हो जाती है, इसलिए हम क्यों रिस्क लेना, पानी पीने में दिक्कत क्या है, भाई पी लिया, चलो बीच बीच में आधा आधा ग्लास करके पूरे दिन में 6-7 बार पी लिया पानी, क्या प्रॉब्लम है। इसलिए ज़रूरी है पानी पीना। कई बार तलब होती है कि भाई चाय कॉफ़ी, पानी का मन नहीं करता, चाय कॉफ़ी ले लेते हैं, चाय तो कितनी बार ले लेते हैं, 6-6 7-7 चाय हो जाती है। तो देखिए ज़्यादा चाय हो, ज़्यादा कॉफ़ी हो, ये तो नुकसान ही करता है ना बॉडी को। इसलिए क्या ज़रूरी है कि पानी की इनटेक कम नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
शरीर के अंदर। उससे ना हमारी स्किन भी ग्लो करती है, पानी अगर सही मात्रा में जाएगा। नहीं तो कई बार आपने नोट किया होगा जैसे बाल भी रुके रुके हो जाते हैं और स्किन भी एकदम ड्राई ड्राई सी हो जाती है, अजीब सा लगने लगता है कि ये क्या हो रहा है। ये पानी की कमी की वजह से होता है। अगर आप कभी नोट करें इसको तो पानी पीते रहिए रेगुलर, सब अच्छा रहेगा। अच्छा नहीं रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। अब आती है सेवेंथ मिस्टेक। देखिए बात चल रही है चाय की, कॉफ़ी की, बहुत अच्छी लगती है हमें ठंडी मौसम में चाय कॉफ़ी तो बहुत अच्छी लगती है, मतलब जितनी बार भी आ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं होती। और चाय के साथ अगर पकौड़े हों, समोसे हों, अच्छा गरम गरम परांठी हो, आलू की हो, प्याज की हो, गोभी की हो, मतलब तरह तरह की। ये जो मौसम है ना इसमें हमें ना टेम्पटेशन बहुत होती है, हमें बड़ा अच्छा लगता है गरम गरम खाना बहुत ही अच्छा लगता है। और इस तरह का टेस्टी हो, जैसे इन दिनों तो साग बनता है, मक्की की रोटी बनती है, या फिर छोले भटूरे, मतलब कुछ भी तला फ्राइड और जैसे जंक फूड, ये सब अच्छा लगता है, सब अच्छा लगता है और हम बहुत खाते हैं। अच्छा फिर इसमें एक बात और भी होती है कि जैसे मम्मी लोग होते हैं ना, जब किचन में काम कर रहे होते हैं तो जैसे गर्मियों के मौसम में तो वो किचन में काम कर रहे हैं, अभी क्या है, थक गए, एक फुल्का बनाया, पसीने पसीने आ रहे हैं। इसमें तो पसीने भी नहीं आते। खाना बनाते वक्त सर्दियों के मौसम में अच्छा ही लगता है, अभी गैस के पास खड़े हैं, थोड़ी गर्माई आ रही है, तो मम्मी लोग भी बनाते रहते हैं, चलो एक परांठी और खा लो, चलो एक और ले लो, एक पूरी और ले लो, एक भटूरा और ले लो, चलो हाँ ये भी बना देती हूँ। अच्छा गाजर का हलवा बना रहे हैं, मूंग की दाल का हलवा बना रहे हैं, वो भी खूब लगे रहते हैं किचन में और वो बनाते रहते हैं और हम खाते रहते हैं। <laughs> ये तो होता ही है, होता ही है ये तो। देखिए खाने में या ओवर ईटिंग करने में वैसे तो नुकसान है, पर अगर आप रेगुलर खा रहे हैं, मतलब अच्छा अच्छी मात्रा में खा रहे हैं, और अगर आप एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, मतलब घूम फिर रहे हैं, जिम भी जा रहे हैं, सैर करते हैं, सब कुछ कर रहे हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप जितना इनटेक कर रहे हैं आपकी कैलोरीज उतनी बर्न हो रही है, ठीक बात है। पर अगर आप बैठे ही हुए हैं, कुछ कर ही नहीं रहे है ना, बस खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, वो बनाए जा रहे हैं, आप खाए जा रहे हैं, तो वो नुकसान करेगा कि नहीं? ओवरवेट हो जाएंगे आप। फिर जब सर्दियां जाएंगी, जब शॉल स्वेटर उतरेंगे, फिर लगेगा अरे ये क्या, शर्ट के बटन नहीं बंद हो रहे, अरे ये क्या ब्लाउज नहीं फंस रहा, ये क्या हो गया। फिर वेट कम करने के चक्कर में पड़ेंगे कि ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। इसलिए ज़रूरी क्या है कि आप लीजिए, अच्छी मात्रा में लीजिए, खाना अच्छा खाइए, पर घूमना फिरना, चलना फिरना, एक्सरसाइज करना इक्वली ज़रूरी है। बॉडी गर्म रहती है इससे, बैठे बैठे कुछ नहीं होता, ठंडी चढ़ती रहती है कई बारी। इसलिए क्या ज़रूरी है कि हम अच्छा खाएं भी और अच्छा घूमें भी।
क्लियर हो रहा है ना आपको? अब आती है एट्थ मिस्टेक। भाई जैसे हम ओवर हीटिंग कर लेते हैं वो शरीर के लिए नुकसानदेह होती है, ऐसे ही ओवर हीटिंग। ओवर हीटिंग का मतलब क्या हुआ कि हम ना बहुत सारे कपड़े पहन लेते हैं, सर्दी लग रही है जैसे जुराबें पहन ली है ना, दो दो स्वेटर ले लिए, शॉल ले ली, मफलर ले लिया, कैप पहन ली, ग्लव्स पहन लिए, दस्ताने पहन लिए कि बस ठंड लग रही है, ठंड लग रही है। कई बार क्या होता है कि जब हम बहुत ज़्यादा कपड़े पहन लेते हैं ना तो हमारा जो है ना इम्यून सिस्टम ये थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाता है, तो हमें बहुत ज़्यादा कपड़ों में भी हमें फिर ठंड लगने लग जाती है। इसलिए नॉर्मल रखें ना, ओवर हीटिंग ना करें। ज़्यादा कपड़े पहनने से ना जो शरीर की हमारी ठंड की जो प्रतिरोधक क्षमता होती है ना वो कम हो जाती है, इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं लादना, बहुत ज़्यादा नहीं लपेटना। अच्छा, कई बार ये भी देखा गया है कि जैसे कोई फंक्शन हुआ, कोई रात की मैरिज है या बाहर जाना है कहीं पे, तो वहाँ पर थोड़ा सा शो ऑफ के चक्कर में, फैशन के चक्कर में बहुत लेडीज़ या बहुत लोग क्या करते हैं कि जैसे शॉल स्वेटर लेते ही नहीं है। भाई किसी फंक्शन में गए हैं, रात बेरात हो सकती है, देर हो सकती है, ठंड भी लग सकती है और होती है, रात को दस बज गए, ग्यारह बज गए, बारह बज गए, खुले मैदान में फंक्शन है, हम स्वेटर शॉल ले नहीं रहे, तो उससे क्या होगा, ठंड लगेगी, फिर और दस तरह की प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। भाई एक बार एक घंटे आपने फैशन के चक्कर में दस दिन खराब कर देंगी आप। तो इसलिए भाई एक बार आप ले जाइए, हाथ में रख लीजिए, जब ठंड लगे ओढ़ लीजिए, पर लेनी ज़रूर है। ये ज़्यादा फैशन के चक्कर कई बार ख़राब कर जाते हैं, जो कि अक्सर होते हैं, होते ही हैं ये। तो ये चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, ये हमारी बहुत बड़ी मिस्टेक्स हैं। अब आती है नाइन्थ मिस्टेक। क्या करते हैं हम, जैसे कि अभी मैंने बताया कि जैसे बाहर गए हैं, किसी फंक्शन में गए हैं, फैशन के चक्कर में हमने प्रॉपर गर्म कपड़े नहीं पहने, नहीं लेके गए कि भाई नहीं अच्छा लगेगा, हम नहीं पहनते इसको, इस चक्कर में हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है। या फिर जब मौसम चेंज होता है ना, गर्म से सर्द होता है, तो भी एकदम से जैसे बॉडी टेम्परेचर अप डाउन होता है, तो जुकाम, गला ख़राब, बुखार, ये चीज़ हो ही जाती है, अक्सर हो ही जाती है, दो तीन दिन के लिए ये तंग करती करती है। तो ऐसे में ना हमें खुद के डॉक्टर नहीं बनना। मतलब जब हमें कोई लग रहा है प्रॉब्लम है, जुकाम है, गला ख़राब है, देखिए छोटे मोटे घरेलू नुस्खे तो हमें पता ही है। जैसे बेस्ट क्या होता है इसमें, नमक के पानी के गागल्स करना, वो कितने लोगों को पसंद है, पसंद ही नहीं आता। सबसे आसान सबसे सस्ता नुस्खा है ये, वो पसंद ही नहीं आता। हमें चाहिए होती है एंटीबायोटिक्स। फिर हम एक दूसरे से पूछते हैं, अच्छा मेरी फ्रेंड ने तो ये वाली एंटीबायोटिक ली थी, वो तो दो दिन में ही ठीक हो गई थी, मेरे रिश्तेदार ने ये लिया था, मतलब फिर हम एक दूसरे से पूछते हैं।
और या फिर नेट पे सर्च करेंगे कि हाँ भाई ये दवाई है, इसमें ये ले लो तो हम ठीक हो जाएंगे। ऐसे में ये चीज़ नहीं करनी, खुद के डॉक्टर नहीं बनना या किसी को सलाह नहीं देनी। आप जाइए डॉक्टर के पास जाइए, उनसे पूछिए, अपनी प्रॉब्लम बताइए, मुझे ये हो रहा है, मुझे कौन सी दवाई लेनी चाहिए। देखिए सबकी बॉडी का अलग-अलग हिसाब किताब होता है, कोई किसी वजह से है बीमार, किसी वजह से किसी का गला ख़राब है, कोई किसी को दवाई सूट करती है, कोई किसी को नहीं करती। तो खुद के डॉक्टर तो कभी भी नहीं बनना चाहिए। ये गलती है जो अक्सर हम कर जाते हैं। छोटी मोटी तो जैसे भाप लेनी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना, पर ये जहाँ तक एंटीबायोटिक्स की बात आती है ना, ये चीज़ कभी भी खुद से नहीं लेनी चाहिए, खुद के डॉक्टर नहीं बनना, जो कि अक्सर हम बन जाते हैं। तो देखिए ये है छोटी मोटी सी नौ गलतियाँ जो कि अगर हम संभल जाएंगे, जाने अनजाने भी नहीं करेंगे, तो हम इस सीज़न का, विंटर के, सर्दियों के मौसम का भी खूब अच्छे से स्वागत कर सकते हैं, मतलब हम इंजॉय कर सकते हैं इस मौसम को भी। वैसे आप बताएं आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें जो एक ये बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।